हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बाल मुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanxp। तो सबसे पहले जो लोग मार्च में ट्रिपल सी का एग्जाम देने जा रहे हैं उन सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, ढेर सारी शुभकामनाएं। मार्च में होने वाला ट्रिपल सी एग्जाम एक मार्च से पाँच मार्च के बीच होगा। आप सभी के एडमिट कार्ड अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो उसे डाउनलोड कर लीजिए, देख लीजिए आपका एग्जाम किस डेट में होने वाला है। एक से पाँच मार्च के बीच आप सभी के एग्जाम होंगे। तो जो लोग पहली बार ट्रिपल सी का एग्जाम देने जा रहे हैं, अगर आपको नहीं पता है किस तरह से ट्रिपल सी का एग्जाम देते हैं तो इसका एक अलग से मैंने वीडियो अपलोड किया, उसमें पूरा प्रोसेस बताया है किस तरह का इंटरफेस होगा, कैसे आपको लॉगिन करना होगा, किस तरह से क्वेश्चंस आएंगे, कैसे आंसर मार्क करने, ये सारी चीज़ें हमने एक वीडियो में काफ़ी डिटेल में बताई। इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। एग्जाम देने से पहले आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ तो आप हमारी वेबसाइट www.gyanxp.com पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ से भी आप प्रैक्टिस करते रहिए। यहाँ पे जितने भी मैंने क्वेश्चंस अपलोड किए हैं वो सभी के सभी क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ट्रिपल सी न्यू सिलेबस पे बेस्ड हैं। तो आई होप आप सब रेडी होंगे। तो देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन और इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत का पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा है? तो कमेंट बॉक्स में बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A, H E C two M India का सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। अब यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसको कब लॉन्च किया गया था। तो 1955 में सबसे पहले इस पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर को लॉन्च किया गया था। इस कंप्यूटर को इंडिया द्वारा डेवलप नहीं किया गया था, इसको ब्रिटेन से इंपोर्ट किया गया था। ओके, तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में न्यूनतम फॉन्ट साइज क्या है? तो मिनिमम फॉन्ट साइज और मैक्सिमम फॉन्ट साइज दोनों एग्जाम में पूछे जाते हैं, आप दोनों के आंसर आपको पता होने चाहिए। तो सबसे पहले आप बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, टू, फोर, सिक्स या फिर एट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A two. Minimum font size होता है लिब्रे ऑफिस कैल्क, राइटर और इम्प्रेस, इन तीनों में मिनिमम फॉन्ट साइज होता है टू। और मैक्सिमम की बात करें तो 999.99 होता है, जो कि लगभग 1000 के बराबर होता है। कई बार ऑप्शंस में 1000 एक ऑप्शन दिया जाता है जो कि करेक्ट ऑप्शन होता है। वैसे अगर हम देखें तो 999.99 इसका मैक्सिमम फॉन्ट साइज होता है। और ये कैल्क, राइटर, इम्प्रेस इन तीनों में मिनिमम टू और मैक्सिमम होता है 1000 या फिर आप कह सकते हैं 999.99। ओके, तो आप देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, यूनिक्स में किसी फाइल का प्रिंट प्राप्त करने के लिए किस कमांड का उपयोग करते हैं? काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है।
तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी एल पी आर। यहाँ पे देखिए ये आई नहीं लिखा गया है, एल पी आर है, याद रखिएगा। कई बार यहाँ पे इसको आई इस तरीके से लिख दिया जाता है और आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे I P R नहीं होगा, एल पी आर होता है कमांड जिसके थ्रू हम फाइल को प्रिंट कर सकते हैं। कमांड है यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में इस कमांड का इस्तेमाल किया जाता है किसी भी फाइल को प्रिंट करने के लिए। अब यहाँ से और भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जैसे पूछा जा सकता है एम वी कमांड का क्या इस्तेमाल होता है। तो ये फाइल या डायरेक्टरीज को मूव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। किसी फाइल या डायरेक्टरी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए इस कमांड का इस्तेमाल करते हैं। एक और कमांड है यहाँ पे सीपी। सीपी कमांड का इस्तेमाल किया जाता है किसी फाइल या डायरेक्टरी की कॉपी क्रिएट करने के लिए। पीटी नाम का कोई कमांड नहीं होता है यूनिक्स या लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है लिब्रे ऑफिस में वर्ड काउंट ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? एडिट, व्यू, टूल्स या फिर इंसर्ट। जल्दी से बताइए, काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। और लिब्रे ऑफिस राइटर, कैल्क, इम्प्रेस इन सभी के वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूं। अगर आप ट्रिपल सी न्यू सिलेबस नाम की प्लेलिस्ट देखेंगे तो उसमें इस तरह के सभी वीडियोस मिल जाएंगे जो कि ट्रिपल सी न्यू सिलेबस पे बेस्ड हैं। यहाँ पे आपको लिब्रे ऑफिस के सभी टॉपिक्स पे वीडियोस मिलेंगे, इनको प्रैक्टिकली मैंने एक्सप्लेन किया है। तो एग्जाम से पहले अगर आपके पास टाइम है तो इन वीडियोस को जरूर देखिएगा। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, टूल्स मेन्यू के अंदर होता है वर्ड काउंट का ऑप्शन। तो इसको भी हम देख लेते हैं। अगर हम यहाँ पे राइटर को ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं टूल्स मेन्यू के अंदर एक ऑप्शन रहता है जिसको बोलते हैं वर्ड काउंट। यहाँ पे देखिए, अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो टोटल कितने वर्ड्स हैं वो पूरी डिटेल आपकी स्क्रीन पे आ जाएगी। ओके, तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, सिस्टम को अंतिम बार कब बंद मीन शट डाउन या बूट किया गया था जानने के लिए किस कमांड का उपयोग करते हैं? ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, लास्ट एक कमांड इस्तेमाल किया जाता है सिस्टम कब लास्ट टाइम बूट किया गया था या उसे कब शट डाउन किया गया। इसकी डिटेल अगर आप जानना चाहते हैं तो लास्ट कमांड का इस्तेमाल किया जाता है। ये लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो आप देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में एक जो खुद को डुप्लीकेट नहीं करता, यह भी काफी पॉपुलर क्वेश्चन है। तो Trojan horse, virus, spyware, ransomware, इनमें से राइट आंसर क्या है जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में। और आप सभी लोग प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के जितने वीडियोस हैं उन सभी वीडियोस को आप देखते रहिए। ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के जितने भी वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं वो सभी के सभी ट्रिपल सी न्यू सिलेबस पे बेस्ड हैं। और मैक्सिमम यहाँ पे 90 प्लस परसेंट ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं।
तो आप प्लेलिस्ट में जाइए और triple C online test series की जितनी भी वीडियोस हैं उन सभी को ज़्यादा से ज़्यादा आप देखिए, एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। बहुत से ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो सेम टू सेम आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्पाईवेयर, जो खुद की डुप्लीकेट कॉपीज नहीं बनाता है। ओके, तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है कंट्रोल प्लस स्कैप से क्या ओपन होता है? और कैल्क, राइटर, इंप्रेस, इन सभी की शॉर्टकट कीज के अलग से मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं। अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो अलग से एक प्लेलिस्ट मिलेगी लिब्रे ऑफिस शॉर्टकट कीज, जिसमें आपको कैल्क, राइटर और इम्प्रेस इन सभी की शॉर्टकट कीज मिल जाएंगी, जिनको मैंने प्रैक्टिकल के साथ एक्सप्लेन किया है। तो आप इन वीडियोस को देख लीजिए, यहाँ से भी आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इस क्वेश्चन को दो तरह से पूछा जाता है। कई बार पूछा जाता है स्टार्ट मेन्यू को ओपन करने की शॉर्टकट की क्या है, तो कंट्रोल प्लस स्कैप शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है स्टार्ट मेन्यू को ओपन करने के लिए। और कई बार एग्जाम में यह भी पूछा जा चुका है कि कौन सा ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में, कौन सा ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें स्टार्ट मेन्यू नहीं होता है। तो विंडो 8 में स्टार्ट मेन्यू नहीं होता है, याद रखिएगा विंडो 8 ऑपरेटिंग सिस्टम में स्टार्ट मेन्यू नहीं होता है। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है माई स्पेस किसने विकसित किया? काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ए बी सी डी में से क्या राइट आंसर है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, टॉम एंडरसन ने माई स्पेस को विकसित किया। अब यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि माई स्पेस क्या है, एक सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है जो कि काफी पॉपुलर है, इस पे कई सारे और भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे इस क्वेश्चन में पूछा गया है 500 के नोट का आकार क्या है। तो प्रेजेंट टाइम में जितनी भी करेंसीज हैं इन सभी के साइज और कलर आप लोग याद कर लीजिए, इन सभी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अक्सर किसी न किसी शिफ्ट में 500, 200 या 2000 इस तरह की जो करेंसीज हैं इनके साइज और कलर्स के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 66 mm बाई 150 mm। और यहाँ पे कई बार एग्जाम में ये भी पूछा गया है 500 के नोट का कलर क्या होता है, तो इसका कलर होता है स्टोन ग्रे। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है मालवेयर प्रोग्राम जो सिस्टम को लॉक या कंट्रोल करता है। तो इसमें देखिए यहाँ पे बोला गया है लॉक या कंट्रोल करता है। कौन सा ऐसा इसमें मालवेयर प्रोग्राम है जो किसी सिस्टम को लॉक या कंट्रोल कर सकता है?
ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, रैंसमवेयर एक ऐसा मालवेयर प्रोग्राम है जो कि किसी सिस्टम को लॉक या कंट्रोल कर सकता है। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, फाइल को अपलोड और डाउनलोड करने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं? टीसीपी, एचटीटीपी, एफटीपी या फिर एसएमटीपी। और इन सभी के फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, याद कर लीजिए। टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, एचटीटीपी का फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol, FTP का फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल और एसएमटीपी का फुल फॉर्म होता है simple mail transfer protocol. SMTP एक ऐसा प्रोटोकॉल है जिसका इस्तेमाल किया जाता है ईमेल को सेंड करने के लिए, और ईमेल को रिसीव करने के लिए दो प्रोटोकॉल इस्तेमाल होते हैं, एक होता है पीओपी थ्री और एक होता है आईएमएपी। इन दोनों के भी फुल फॉर्म पूछे जाते हैं। पीओपी का फुल फॉर्म होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल वर्जन थ्री और इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। तो इनके फुल फॉर्म भी याद रखिए कि कई बार एग्जाम में इनके फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं और कई बार ये पूछा जाता है ये किससे रिलेटेड है। तो पीओपी थ्री और आईएमएपी दोनों ईमेल को रिसीव करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जबकि ईमेल को सेंड करने के लिए सिर्फ एक प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है जिसका नाम है SMTP, simple mail transfer protocol. Okay, तो अब हम बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन के राइट आंसर की। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एफटीपी। किसी भी फाइल को अपलोड या डाउनलोड करने के लिए एफटीपी प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, पहला कंप्यूटर प्रोग्राम किसने लिखा? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए, ऑप्शन बी या ऑप्शन सी या फिर ऑप्शन डी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, एडा लवलेस ने सबसे पहला कंप्यूटर प्रोग्राम लिखा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं और अगला क्वेश्चन है डीईएस का पूर्ण रूप क्या है? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, डेटा इंक्रिप्शन मानक, या फिर हम इसको बोलते हैं डेटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड, जैसा कि यहां पे लिखा गया है। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में पिछली स्लाइड पर जाने के लिए किस कुंजी का उपयोग करते हैं? तो देखते हैं आप में से कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी पी। जब स्लाइड शो मोड में आप प्रीवियस स्लाइड पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए हम पी शॉर्टकट की का इस्तेमाल कर सकते हैं, या अगर आप कीबोर्ड पे पी की को प्रेस करते हैं तो आप प्रीवियस स्लाइड पर जा सकते हैं। और इसी तरह से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अगली स्लाइड पर जाने के लिए कौन सी की का इस्तेमाल करेंगे या कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे। तो अगर आपको इसी तरह से ऑप्शंस मिलते हैं तो अगली स्लाइड पे जाने के लिए एन का इस्तेमाल करते हैं और पिछली स्लाइड पे जाने के लिए पी की को प्रेस करते हैं। तो आप देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, उबंटू में लॉक स्क्रीन के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है? जैसे विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में अगर आप अपने सिस्टम को लॉक करना चाहते हैं तो विंडो की के साथ में एल प्रेस करते हैं, इससे हमारा सिस्टम लॉक हो जाता है। तो अगर आप उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम को लॉक करना चाहते हैं तो इनमें से कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? अब उबंटू क्या है, कई लोगों को हो सकता है ना पता हो। उबंटू एक लाइनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये ओपन सोर्स है, इसको आप फ्रीली डाउनलोड करके अपने सिस्टम में इंस्टॉल करके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C control alt plus L. Shortcut key का इस्तेमाल करके आप उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में स्क्रीन को लॉक कर सकते हैं या सिस्टम को लॉक कर सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है यू आर आई का पूर्ण रूप क्या है? ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B uniform resource identifier. अब ये क्या होता है? ये यू आर एल और एक होता है यू आर एन, इन दोनों के फुल फॉर्म भी आपको पता होने चाहिए। यू आर एल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर और यू आर एन का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स नेम। अब यहाँ पे यू आर आई क्या है? यू आर आई इन सभी का सुपर सेट है। तो यू आर आई में यू आर एल या फिर यू आर एन में से किसी एक का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B uniform resource identifier. तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है आई बी एम 1403 क्या है? Mini computer, micro computer, super computer या फिर प्रिंटर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी प्रिंटर। ये प्रिंटर का एक मॉडल है। और इसी तरह से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है one four I B M one four zero one क्या है? तो एक मिनी कंप्यूटर का उदाहरण है। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? अल्टाविस्टा, नेटसर्फ, डब्ल्यू थ्री एम या फिर मिडोरी। इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है?
बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अल्टाविस्टा क्या है? एक सर्च इंजन का उदाहरण है, ना कि वेब ब्राउजर। जबकि नेट सर्फ, डब्ल्यू थ्री एम, मिडोरी, ये तीनों क्या है? वेब ब्राउजर के उदाहरण है। इनके नाम भी याद कर लीजिए, कई बार एग्जाम में क्या होता है इस तरह से ऑप्शंस दिए जाते हैं और पूछा जाता है इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर है या इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन है गूगल की स्थापना कब हुई? ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, 1998 में गूगल की स्थापना हुई। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, और अगला क्वेश्चन है लिब्रे ऑफिस राइटर में डिजिटल सिग्नेचर का विकल्प किस मेन्यू में होता है? तो लिब्रे ऑफिस राइटर के वीडियोस में मैंने बताया था डिजिटल सिग्नेचर क्या होता है, किस तरह से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और किस मेन्यू के अंदर होता है। ये सारी चीज़ें हम प्रैक्टिकली बता चुके हैं लिब्रे ऑफिस राइटर के वीडियोस में। तो अगर आप देखना चाहते हैं राइटर, कैल्क, इम्प्रेस के वीडियोस तो आप ट्रिपल सी न्यू सिलेबस नाम की एक प्लेलिस्ट है जिसे आप फॉलो कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, फाइल मेन्यू के अंदर होता है लिब्रे ऑफिस में सिग्नेचर या डिजिटल सिग्नेचर का ऑप्शन। तो अगर आप इसे प्रैक्टिकली देखना चाहते हैं तो जैसे हम यहाँ पे राइटर को ओपन करेंगे, आप फाइल मेन्यू पे क्लिक करिए, आप यहाँ से देख सकते हैं डिजिटल सिग्नेचर का एक ऑप्शन है। अब यहाँ से अगर आपने डिजिटल सिग्नेचर को सेटअप किया होगा तो आप यहाँ से अपना डिजिटल सिग्नेचर अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट कर सकते हैं। अब अगर आप डॉक्यूमेंट में डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट करना चाहते हैं उससे पहले आपका जो डॉक्यूमेंट है वो आपके सिस्टम में सेव्ड होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, फाइल मेन्यू। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, और अगला क्वेश्चन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पिता किसे कहा जाता है? तो इस टाइप का क्वेश्चन एक कल भी मैंने डिस्कस किया था, तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो अगर आपने ये प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट का वीडियो देखा होगा तो आपको याद आ रहा होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। इन सभी लोगों ने मिलकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कॉन्सेप्ट को डेवलप किया था। तो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन है पोस्ट का पूर्ण रूप क्या है, मींस इसका फुल फॉर्म बताना है। तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। और शुरुआती दिनों में जिन लोगों का ट्रिपल सी एग्जाम है, आप सभी से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग अपने एग्जाम के कुछ क्वेश्चंस हमें जरूर भेजिएगा ताकि आने वाले दिनों में जिन लोगों के ट्रिपल सी के एग्जाम होते हैं उन सभी को मैं इसी तरह से हेल्प करता रहूँ। और आपके द्वारा भेजे गए क्वेश्चंस के सेम डे मैं सोल्यूशंस अपलोड करता हूँ, इससे आपको पता चलेगा उन क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है। प्लस आगे जो लोग ट्रिपल सी का एग्जाम देते हैं उन सभी को इन क्वेश्चन से काफ़ी हेल्प मिलती है। अगर आप क्वेश्चन भेजना चाहते हैं तो आप हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट डाउन कर सकते हैं, जो कि आपको इस टेस्ट के लास्ट स्क्रीन पे दिख जाएगा, उसे नोट डाउन कीजिए। आप हमें व्हाट्सएप के माध्यम से क्वेश्चंस भेज सकते हैं या आप चाहें तो हमारे किसी भी वीडियो में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें क्वेश्चंस भेज सकते हैं।
ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C power on self test. जब आपका सिस्टम बूट होता है तो सबसे पहला एक प्रोसेस रन होता है जिसको बोलते हैं POST, power on self test. ये पूरे सिस्टम को चेक करता है, आपके सिस्टम में कनेक्टेड जितने भी हार्डवेयर्स होते हैं उन सभी को टेस्ट करता है कि ये प्रॉपरली चल रहे हैं या नहीं, और इन केस अगर कोई प्रॉब्लम होती तो उससे रिलेटेड मैसेज आपकी स्क्रीन पे दिखाई पड़ता है। तो पोस्ट का पूर्ण रूप कई बार एग्जाम में पूछा गया है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, और अगला क्वेश्चन है यूनिक्स में बैकअप कमांड क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सीपीआईओ। अब यहाँ पे कई अलग-अलग रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग बैकअप कमांड्स का भी इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से एक और बैकअप कमांड होता है जिसको बोलते हैं टार, टी ए आर। तो अगर टार का एक ऑप्शन दिया है तो ये भी एक करेक्ट ऑप्शन होगा। और यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सीपीआईओ। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, और अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सेफ मोड में लोड होता है? कई बार हमारे सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम होती है तो हम उसे सेफ मोड पे बूट करते हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा सेफ मोड में लोड होता है। मींस कई अलग-अलग तरह के हार्डवेयर हमारे सिस्टम के साथ कनेक्ट होते हैं, उन सभी के ड्राइवर्स भी लोड होते हैं जब हमारा सिस्टम बूट करता है। लेकिन जब हमारा सिस्टम सेफ मोड पे बूट होता है उस टाइम पे सभी हार्डवेयर के ड्राइवर्स लोड नहीं होते हैं। तो कीबोर्ड जो कि सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है इनपुट के लिए, माउस इसका भी हार्डवेयर का जो ड्राइवर है वो भी अपलोड होता है या लोड होता है, और बीजीए जहाँ पे हम डिस्प्ले देखते हैं, क्योंकि जब आपका सिस्टम चल रहा होगा तो आप उसे इनपुट देंगे और उसका आउटपुट देखेंगे। तो ये तीन ऐसे हार्डवेयर्स होते हैं जिनके ड्राइवर सेफ मोड पे लोड होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। कीबोर्ड ड्राइवर, माउस ड्राइवर और बीजीए ड्राइवर, ये तीनों ड्राइवर सेफ मोड पे लोड होते हैं। तो आप देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा टेक्स्ट ब्राउजर है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। और यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट में हम जितने भी क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं सभी के सभी क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ये उन लोगों के द्वारा क्वेश्चंस भेजे गए हैं जो पहले एग्जाम दे चुके हैं, और उम्मीद करते हैं इसी तरह से आप लोग भी हमें क्वेश्चंस भेजेंगे ताकि आने वाले दिनों में जिन लोगों का ट्रिपल सी का एग्जाम होता है उन सभी को मैं हेल्प करता रहूं। तो आज हमने टोटल 25 क्वेश्चन डिस्कस किए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन के राइट आंसर की। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लाइनेक्स नाम का जो ब्राउजर है वो टेक्स्ट ब्राउजर है, मीन्स यहाँ पे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं होता है, टेक्स्ट के माध्यम से आप ब्राउजिंग कर सकते हैं। तो इसका नाम याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा टेक्स्ट ब्राउजर है, जैसे कि इस क्वेश्चन में पूछा गया है। ओके, तो आज हमने टोटल 25 क्वेश्चन डिस्कस किए। अगर आपके 20 प्लस क्वेश्चंस आज के टेस्ट में करेक्ट हैं, इट मीन्स आपकी तैयारी अच्छी है। और अगर इससे कम क्वेश्चंस आपके करेक्ट हैं तो और ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। और अगर आप इसी तरह के क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.gyanxp.com पे विजिट कर सकते हैं। ओके, तो अब टाइम हो गया है प्रीवियस टेस्ट में पूछे गए क्वेश्चंस के राइट आंसर बताने का। तो सबसे पहला क्वेश्चन था फायरवॉल नेटवर्किंग डिवाइस नहीं है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। फायरवॉल क्या एक सिक्योरिटी डिवाइस है, ना कि नेटवर्किंग डिवाइस। और यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, फायरवॉल हार्डवेयर होता है या फिर सॉफ्टवेयर? तो फायरवॉल हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों फॉर्म में हो सकता है। तो अगला क्वेश्चन था, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में सबसे ज्यादा प्रयोग होने वाली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लिस्प। और कई बार एग्जाम में इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा चुका है। तो लिस्प का फुल फॉर्म होता है लिस्ट प्रोसेसिंग। और अगला क्वेश्चन था, लिब्रे ऑफिस राइटर में साइकिल केस की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शिफ्ट प्लस एफ थ्री। अब साइकिल केस क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे ये देखिए टाइटल केस में लिखा हुआ है, आप चाहे इसे अपर केस में या लोअर केस में चेंज करना चाहते हैं तो साइकिल केस का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके लिए हम यूज करते हैं shift plus F three shortcut key. और अगला क्वेश्चन था, लिब्रे ऑफिस राइटर में रूलर को हाइड और अनहाइड करने की शॉर्टकट की क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा control plus shift plus R. और अगला क्वेश्चन था, डिवाइस ड्राइवर किस प्रकार के सॉफ्टवेयर हैं? तो device driver, operating system, language translator, ये सभी क्या होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। तो अब टाइम हो गया है आज के क्वेश्चंस का, और उम्मीद करते हैं इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, एमोलेड का फुल फॉर्म क्या है? एक स्क्रीन टाइप होता है, तो आपको इसका फुल फॉर्म बताना है। और अगला क्वेश्चन है, एम कॉमर्स की शुरुआत किसने की? और अगला क्वेश्चन है, यूपीआई के माध्यम से पैसे भेजना क्या कहलाता है? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। और अगला क्वेश्चन है, फेसबुक की मशहूर सोशल मीडिया जिसमें वीडियो और फोटो शेयर किया जाता है उसका नाम क्या है? आप सभी को पता होगा, बस गेस करके बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, एस एन एम पी का पूर्ण रूप क्या है? काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में इसका फुल फॉर्म पूछा जा चुका है। तो उम्मीद करते हैं आज के इस टेस्ट से काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप पहली बार ट्रिपल सी का एग्जाम देने जा रहे हैं, आपको नहीं पता किस तरह से एग्जाम देते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक मिलेगा जिसमें मैंने पूरा प्रोसेस बताया है किस तरह से ट्रिपल सी का एग्जाम देते हैं और कैसा इंटरफेस होगा, किस तरह से आंसर मार्क करने। तो एग्जाम से पहले इस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा।
और हाल ही में मैंने 1000 क्वेश्चन का एक अलग से वीडियो अपलोड किया है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आपने अभी तक बिल्कुल भी तैयारी नहीं की तो आप इस वीडियो को एक बार पूरा जरूर देखिए, इससे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। काफ़ी ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो सेम टू सेम आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इस एक सिंगल वीडियो के अंदर आपको हर एक टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस मिलेंगे और सभी के सभी question triple C new syllabus पे बेस्ड हैं। तो जो लोग मार्च में ट्रिपल सी का एग्जाम देने जा रहे हैं उन सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। तो मिलते हैं अगले टेस्ट में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.